हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे supine impingement test के बारे में। पेशेंट जो है वो सुपाइन लाइंग पोजीशन में होगा, एग्जामिनर जो है वो Shoulder के साइड में खड़ा रहेगा। एग्जामिनर जो है वो एक हाथ से पेशेंट के रिस्ट को होल्ड करेगा, दूसरे हाथ से पेशेंट के एल्बो को होल्ड करेगा और पेशेंट के आर्म को फ्लेक्शन में लेकर जाएगा अप्रोक्सीमेटली 170 टू 180 डिग्री तक। उसके बाद एग्जामिनर जो है वो पेशेंट के आर्म को लेटरली रोटेट करेगा और अडक्ट करेगा पेशेंट के ईयर तक। उसके बाद एग्जामिनर जो है वो मीडियली रोटेट करेगा पेशेंट के आर्म को। अगर मीडियल रोटेशन करने के बाद पेशेंट को पेन होता है that means कि टेस्ट is positive impingement के लिए और रोटेटर कफ पैथोलॉजी के लिए। डायग्राम की हेल्प से देखते हैं। पेशेंट जो है वो सुपाइन लाइंग पोजीशन में है, एग्जामिनर जो है वो पेशेंट के साइड में स्टैंडिंग पोजीशन में होगा। एग्जामिनर जो है वो एक हाथ से रिस्ट को और दूसरे हाथ से ह्यूमरस को होल्ड करेगा। उसके बाद फ्लेक्शन में लेकर जाएगा 170 टू 180 डिग्री तक। पहले लेटरल रोटेशन परफॉर्म करवाएगा और साथ में अडक्शन करवाएगा और उसके बाद मीडियल रोटेशन करेगा। मीडियल रोटेशन के दौरान अगर पेशेंट को पेन होता है that means कि टेस्ट is positive. Impingement या फिर तो रोटेटर कफ मसल की पैथोलॉजी में से कोई भी हो सकता है।